Hey everybody, welcome back to Learnex. मैं हूं आपकी ट्रेनर मीरा। आज मैं आपके लिए लाई हूं कुछ ऐसे शब्द और कुछ ऐसे words जो कि बस प्रोनाउंसिएशन से बहुत कंफ्यूजिंग लगते हैं। उसका प्रोनाउंसिएशन होता बराबर सेम है, बिल्कुल सेम है, लेकिन उसके मतलब बहुत अलग है और हम इसी वजह से काफ़ी confuse होते हैं एंड ऑफ कोर्स इसीलिए तो स्पेलिंग मिस्टेक्स होते हैं और पूरा का पूरा सेंटेंस का मतलब बदल जाता है, राइट right? और अजीब भी हो जाता है। तो देखते हैं ऐसे क्या words हैं जिससे हमें इतना ज़्यादा कंफ्यूजन होता है और इस कंफ्यूजन को थोड़ा तो क्लियर कर लेते हैं आज। चलो शुरू करते हैं पहले वर्ड से। दोनों का प्रोनाउंसिएशन क्या है? बॉल्ड और बॉल्ड सेम प्रोनाउंसिएशन है, लेकिन स्पेलिंग अलग है, तो ऑफ कोर्स मतलब भी अलग होगा, राइट? देखते हैं पहले बॉल का मतलब क्या है। क्या आप आप में से कोई भी गेस कर सकता है बैठे बैठे कि अच्छा ये बॉल तो वो वाला बॉल है, क्या है? जी हाँ, इस बॉल का मतलब है बाल ना होना, हेयरलेस, राइट? हेयरलेस पैच। और ये जो बॉल्ड है, सो अगर हम लोग इसको एक सेंटेंस में डालेंगे तो कैसे बोलेंगे? That man has a bald patch, यानी एक हेयरलेस पैच है ये। बट इस बॉल्ड का मतलब है बहुत जोर जोर से रोना। तो आप कैसे बोलोगे इसको सेंटेंस में? My daughter was bawling in the afternoon, यानी चिल्ला चिल्ला के रो रही थी, लाउडली रो रही थी, राइट? सो क्राइंग लाउडली। देखा कैसे इन दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन मतलब कितना ज्यादा अलग है। तो ऐसे ही कुछ words है आज के लिए आपके लिए। Okay, so let's move on to the next one, जो कि है band versus of course banned. अब इनके इनके क्या मतलब है? तो पहला है बी ए एन डी और दूसरा है B A N N E D. तो अब गेस कर लो, चलो क्या है इस मतलब, इसका मतलब और इसका मतलब। ठीक है, मैं बताती हूँ आपको। इसका मतलब है एक music band, right? Group of musicians जो कि एक uh, जो गाने बनाते हैं, स्टेज परफॉर्मेंसेस करते हैं। ऑफ कोर्स उनके यूट्यूब पे भी और काफ़ी सारे सीडीज़ रिलीज़ होते हैं, एल्बम्स रिलीज़ होते हैं। ये वाला बैंड वो है। So I am a part of a band, ठीक है, and I play the guitar. ऐसे हम इस इसको एक सेंटेंस में यूज कर सकते हैं, ठीक है। दिस इज रिलेटेड टू क्या?
music and group of musicians. लेकिन इस बैंड का मतलब क्या है? कैन यू से, क्या आप कह सकते हो that I was a part of और I am a part of band? तो ये गलत होगा क्योंकि बैंड का मतलब है नॉट अलाउड, प्रोहिबिटिव, प्रोहिबिटेड, किसी चीज को करने की मनाही है, मना है आपको, ये नहीं कर सकते आप, तो ये वो वाला बैंड है, ठीक है। दिस बैंड मतलब नॉट अलाउड। आई होप आपको समझ में आ रहा है कि आप जब सेंटेंस में यूज करेंगे तो कौन सा स्पेलिंग यूज करने वाले हो और किस मतलब के लिए, राइट right? तो आप आप कह सकते हो स्मोकिंग ऑन द स्ट्रीट्स और in public area is banned by the government. तब आप यूज करोगे B A double N E D. Got it? Perfect. Let's move on. Current versus current. लेकिन इस करंट का क्या मतलब है, पहले वाले करंट का क्या मतलब है? लेट्स सी. एक ही डिफरेंस है, बहुत छोटा। यहाँ पे ई है और यहाँ पे क्या है, ए है, राइट? तो इस करंट का मतलब है करंट अफेयर्स, यानी अभी जो चीज़ चल रही है वो, जो कि हम न्यूज़ में पढ़ते हैं, ऑफ कोर्स जिसके नोटिफिकेशंस आपको आपके फ़ोन्स में मिलते होंगे कि अच्छा ये चल रहा है, ये करंट अफेयर है, अच्छा सोने का भाव, अच्छा आटे का भाव, ये है फॉर एग्जाम्पल। तो ये करंट यानी प्रेजेंट, ठीक है। और इस करंट का क्या मतलब है? हम्म, सोचो सोचो क्या मतलब है। क्या आपने कभी ब्लैक करंट आइसक्रीम खाई है या फिर क्या आपने कभी ब्लैक करंट नाम सुना है? तो ये जो बेरीज होते हैं, जैसे ब्लैक करंट है और ब्लूबेरी है, तो इनको बोलते हैं, तब हम यूज करेंगे C U R R A N T, okay. तो ये है बेरीज से related and it's basically food से रिलेटेड है, ठीक है। और ये वाला करंट तो ट्रेंड हो सकता है, करंट फैशन हो सकता है, करंट न्यूज हो सकती है, जो कि है प्रेजेंट, जो अभी चल रहा है। Okay, let's move ahead. Fair versus fair. तो I know this is a little easy, लेकिन मैंने देखा है कि काफ़ी बार मैसेज करते हुए व्हाट इज द फेयर और दैट इज नॉट फेयर, इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, होता है ना, मैं जानती हूँ होता है। तो ये जो फेयर है उसका मतलब है लाइट कलर, कोई भी कलर जो काफ़ी लाइट होता है, ठीक है।
light in colour, जिसका मतलब है fair. So he is fair और she is fair. That is not fair के लिए क्या यूज करेंगे सोचो? उसके लिए भी यही यूज करेंगे, क्योंकि इस फेयर का मतलब है भाव, राइट? Um, जैसे आप टैक्सी का भाव होते हैं, टैक्सी का फेयर क्या है, ऑटो का फेयर क्या है, मेट्रो का फेयर क्या है, तब आप यूज करोगे ये, ठीक है। तो कॉस्ट होता है, फेयर मतलब cost. What is the fare और how much is the fare, आप ऐसे यूज करोगे एफ ए आर ई को। एफ ए आई आर को हमेशा कलर के लिए यूज कर सकते हो, या तो फिर आप कह सकते हो दिस इज नॉट फेयर, यानी ये सही नहीं है, ठीक है। Let's move on. Idle versus idol versus ideal. तो मैंने ये इसीलिए यहाँ पे डाला है क्योंकि यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक्स काफ़ी होते हैं और इसकी जगह वो, उसकी जगह ये, ऐसे यूज़ होता है, इसीलिए मैंने तीनों यहाँ पे डाले हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है जो कि एक डेटी होती है, डेटी यानी भगवान, जिस चीज़ को हम भगवान मानते हैं, तो वो कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, ठीक है। Related to what? God, okay, any object related to God. हर एक रिलीजन में हर एक हर एक इंसान अलग अलग ऑब्जेक्ट को यूज़ करता है जिसको वो भगवान मानता है, तो दैट इज आइडल. आइडल का मतलब, इस आइडल का मतलब क्या है? आई डी एल ई का मतलब क्या है? यानी जो इंसान काम नहीं करता है, जो इंसान ऐसे ऐसे बैठे रहता है बिना कुछ काम किए, ठीक है, बिल्कुल यूजलेस, जो काम नहीं करता है, तो हम यहाँ पे ये यूज करेंगे that for example, don't sit idle, do something. Simple, यानी बिना काम किए मत बैठो, ऐसे ही मत बैठो, कुछ काम कर लो, ठीक है। सो आइडल का मतलब है, सिंपल लिखती हूँ, not working, and this is related to humans, ठीक है, नॉट रिलेटेड टू ऑब्जेक्ट। अरे ये तो काम नहीं कर रहा है, ओ this is idle, that is not how you can use it. आप इसको किसी इंसान के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। अब आइडियल का मतलब क्या है? आइडियल का मतलब है um, बिल्कुल सही चीज, that they are an ideal ideal pair, यानी बिल्कुल सही मैच है, एकदम बेस्ट मैच है। तो आप तब यूज करोगे आइडियल। या तो फिर कोई डील या कोई आपको, या मान लो आप जीन्स खरीदने गए हो और आपको बहुत ही अच्छे दाम में वो जीन्स मिल गई कंपेयर टू बाकी के जगहों पे, चाहे वो ऑनलाइन क्यों ना हो, ठीक है। तो आप क्या कहोगे? आइडियल डील, यानी बेस्ट पॉसिबल डील, ठीक है, समझ में आ रहा है? Okay, best possible डील। तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है। आगे है पेयर वर्सेस पेयर। चलो आप बता दो जल्दी से कि ये क्या है। अगर आप चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो, लेकिन मैं बता दूं आपको कि इस पेयर का मतलब है कोई भी चीज़ जो दो में आती है, राइट। तो जीन्स की भी पेयर होती है क्योंकि वो सेम चीज़ होती है, दो पेयर हैं और दो सेम हैं, तो हम कहते हैं अ पेयर ऑफ जीन्स, तो हम तब इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो टू सिमिलर ऑब्जेक्ट्स यानी पेयर, ठीक है, टू सिमिलर ऑब्जेक्ट्स और थिंग्स, ठीक है, अ पेयर ऑफ जीन्स। मैं ये सेशन सेपरेटली लूंगी कि हम किस किस को अ पेयर ऑफ जीन्स जैसे एग्जाम्पल है, जैसे क्या क्या होता है, कैसे हम फ्रेज यूज करते हैं, वो उसके लिए अलग सेशन लेंगे। लेकिन अभी के लिए इस पेयर का मतलब क्या है, ऑफ कोर्स आपने राइट गेस किया है, करेक्ट गेस किया है, ये पेयर है fruit. So I love eating pear, right, so that is a fruit. Pear is good for your health, but buy a pair of jeans, P A I R. Okay, let's move ahead. Wine versus wine versus wine. Again, तीन सेम प्रोनाउंसिएशन, स्पेलिंग कंप्लीटली अलग और मतलब भी कंप्लीटली अलग। वेल, ये जो वाइन है that is of course a drink. मुझे वो नहीं पसंद, तो तब आप यूज करेंगे whine. So for example, stop whining and let's just go out, यानी रोना बंद करो चलो। Stop whining, just take this chocolate, यानी रोना बंद करो, ये चॉकलेट ले लो, ठीक है। तब हम यूज करेंगे डब्ल्यू एच आई एन ई। और इस वाइन का मतलब क्या है, तो ये जो वाइन है this is basically a type of plant. आपने कभी देखा है जब जो, अ, एक तार को या फिर कोई वॉल पे गोल गोल करके जाता हो, सो दैट इज वाइन। इसको ग्रेप वाइन बोलते हैं क्योंकि वो गोल गोल जाता है, but this is usually a type of plant, ठीक है। तब आप यूज करोगे V I N E. All right, so let's move on. We have none versus none. ये तो काफी सिंपल है, लेकिन स्पेलिंग मिस्टेक तो जरूर होते हैं। अब नन का मतलब है एक भी नहीं, ठीक है, no one, none for example. और नन जो होते हैं वो ऐसे लोग होते हैं जो कि, अम, काफ़ी सारा सोशल वर्क करते हैं, जो अपनी ज़िंदगी सोशल वर्क के लिए पूरी तरह से, अम, बिजी करते हैं और आ, वो सिर्फ उसी का काम करते हैं, राइट। तो वो होते हैं नन और ये है no one. Okay, so for example no one Not even a single thing, whether it is um, I, I have no messages, none messages, nothing in your, if you want to say nothing in your basket, none, no material in your basket, do you want anything? Uh, nothing. So mm, I'm fine. This is where, how you can use none for nothing. And none is a person who devotes his or her life for social work. कोई ऐसा इंसान जो सोशल वर्क के लिए काम करता हो, ठीक है। पीस वर्सेस पीस, कितने लोगों की गलतियाँ होती हैं इसमें? काफ़ी सारे लोगों की होती होगी, आई एम श्योर, ठीक है। तो ये पीस है निर्वाणा यानी शांति, right? But this peace is what? A piece of pizza, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिखूंगी पिज़्ज़ा ताकि आपको याद रहे कि हम, हमने कैसे डिफरेंशिएट किया है। और ये पीस क्या है? शांति। तो मैं शांति ही लिख देती हूँ ताकि आपको समझ में आए कि कौन सी शांति, मन की शांति, ठीक है, जो आपको ज़रूरत पड़ती है कभी-कभी जब बहुत बिजी डे होता है फॉर एग्जाम्पल, तब, ठीक है। Not versus not, again this not is similar to this none, but हम लोग कहते हैं, um, I do not want this, तब ये नॉट यूज होता है। लेकिन ये वाला नॉट है, इसका मतलब है गांठ, कोई भी चीज़ की गांठ मारना, ठीक है, ठीक है। सो दे आल्सो, जब लोग शादी करते हैं तो लोग बोलते हैं that, um, we tied the knot yesterday, यानी हर एक रस्म में जब आप, uh, नॉट बांधते हो या फिर एक साथ हो जाते हो लीगली और रिलीजियसली, तब आप बोल सकते हो ये वाला नॉट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कुछ नया सीखा है आपने तो याद ज़रूर रखना। अब वेदर वर्सेस वेदर, यहाँ पे भी काफ़ी गलतियाँ होती हैं, स्पेशली मेल्स में। काफ़ी सारे प्रोफेशनल मेल्स मेरे पास आते हैं जहाँ पे इस वेदर और इस वेदर का कोई संबंध नहीं होता है, बस लिख देते हैं, ठीक है। तो इस वेदर का मतलब है, क्या है मतलब? बारिश हो रही है, क्लाउडी सीजन है, क्या वेदर है, what is the weather today, rainy है, सनी है, व्हाट इज इट? तो तब आप यूज करोगे W E A T H E R, okay. So this is related to what? Season और वेदर कंडीशंस, ठीक है। और उस वेदर का मतलब क्या है? वेदर यू वांट दिस और नॉट, क्या तुम्हें ये चाहिए है, चाहिए या नहीं, ठीक है। तब आप ये यूज करोगे वेदर येस और नो। फॉर एग्जाम्पल ऐसे देखते हैं ताकि आपको याद रहे।
This is not related to season at all, जहाँ पे डब्ल्यू एच ई आता है तो ठीक है, ये बिल्कुल याद रखना, ज़रूर याद रखना। और हम हमारे आखिरी हिस्से पर आते हैं अभी, जो है हेयर, हेयर और एक और है जो कि जिसके बारे में बताऊंगी, लेकिन इससे पहले इसका कंफ्यूजन क्लियर करते हैं। चलो, हेयर यानी बॉल्ड, ऐसा है क्या? नहीं, तो हेयर यानी जो सिर पे होते हैं वो बाल, ठीक है। और ये हेयर है जो कि रैबिट है, ठीक है। और ये जो एच ई आई आर है वो क्या है? H E I R is basically कोई भी इंसान जो कि कोई भी प्रॉपर्टी या कोई भी चीज़ के लिए नेक्स्ट इन लाइन है, ठीक है। तो आ, हम लोग नहीं बोलते हैं जायदाद का मालिक, तो वो होता है, तो या तो फिर कोई भी चीज़ हो सकती है, पैसा एक ही चीज़ नहीं है। वो इंसान जो कि उसके लिए उसका मालिक बनने वाला है, उसका हकदार बनने वाला है, वो होता है एयर। कभी-कभी हम बोलते हैं एयर टू द थ्रोन, यानी जो सिंहासन पे बैठेगा वो इंसान, या फिर he is the heir to the property, यानी इसका इस प्रॉपर्टी पे हक होने वाला है, ठीक है। तो ये वो इंसान है जहाँ पे आप H E I R use करोगे, लेकिन इसका प्रोनाउंसिएशन है एयर, जिसका अगेन कंफ्यूजन हो सकता है इस एयर के साथ, लेकिन ये एयर एक गैस है और ये एक ऐसा इंसान है टू इनहेरिट एनीथिंग, ठीक है। तो आई होप आपको काफ़ी सारे words का आज कंफ्यूजन क्लियर हुआ होगा। I am sure आप अगली टाइम से, अगली बार से सही स्पेलिंग सही सेंटेंस में इस्तेमाल ज़रूर करोगे। आज के लिए गाइस बस इतना ही। मैं जल्दी आपको मिलूंगी एक नए लेसन के साथ। तब तक अगर आपको मेरे कोई भी और एपिसोड्स या कोई सेशंस देखने हो तो आपके लिए यहीं पे मिलेंगे, और ज़रूर जाइए देखिए। Make sure that you are practicing, keep smiling. This is me, Meera, signing off for the day, guys. Bye.